Hey guys, myself Pradip Awasthi और इस वीडियो सीरीज में मैं आपको बेसिकली सिखा रहा हूँ MovieJoo तो चलिए इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं MovieJoo के डाउनलोड की यानि आप कहां से MovieJoo को डाउनलोड कर सकते हैं तो पहले जो इसका ऑफिशिल वेफसाइट है वो anyju.co.uk है साइब तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसके अलावा पहले जब यह 2013 था तो यह 2013 वरजन में इसको एक legacy वरजन उन्होंने अल्रेडी दिया था अब यह free नहीं है अब आप इससे purchase करना पड़ेगा आपको तब आप चाहते तो इसको डाउनलोड कर सकते थे anyju.co.uk से और वहाँ से आप इसको अपने इस पे system में यूज कर सकते थे तो आप इससे डाउनलोड करने के लिए जा सकते हैं anyju.co.uk और वहाँ से आपको Google पर साइज करते ही नीचे Google वाले पेज़ पे ही एक डाउनलोड लिंक दिखाई दे जाएगा उस डाउनलोड पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको 64 और 36 का पूरा सेटप दिखाई दे जाएगा तो वहां से आप कलिक करके इसे डाउनलोड कर ले हमारे पास अललिड़ी डाउनलोड है तो मैं इसको एक बार डाउनलोड हो चुका है तो आपको इंस्टब्स करके दिखा देता हूँ और इस्टॉल होने के बाद इसमें मैं आपको को दिखा देता हूं कि यह open करके कि यह कैसा दिखता है इसके बाद हम लोग बात करेंगे किसके साथ हम लोग कैसे काम करते हैं तो आपको समझ जाएगा तो चले चलते हैं अपने इस्टालेशन की और और यहां से हम लोग इसके इस्टालेशन की बात करेंगे तो हमारे पास ज अगरा DirectX का खुदी setup, इसके setup के साथ ही आता है, तो आप इसको right click करके run as administrator कर सकते हैं, या फिर आप open कर सकते हैं, लगिन अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं, तो सबसे पहले make sure कि आपने इसकी compatibility on कर रखी है, तो यहाँ पे compatibility mode होता है, आप एक compatibility mode पे जाके run as window 8 करेंगे यहाँ प इसको right click है, बाकी installation का process same है, बीच में सिर्फ DirectX में चला जाता है installation के लिए, तो आप वहाँ पे जा सकते हैं और इसको install कर सकते हैं, हम आपको सीधे वैसे तो खोल के दिखाते हैं, कि यह setup हमारे पास already install पड़ा हुआ है, तो हम सीधे वहाँ पे चलते हैं, अपने setup पे, जिस इसे भी यहाँ पे installation के लिए आगया है, मैं yes करता हूँ, तो थोड़ा सा यह verify कर आएगा installer को, इसके बाद वही आ जाएगा, यहाँ पे आपको language select करनी होती है, यह से मैं English select करता हूँ और ok करता हूँ, फिर यह movie zoo का agreement और license आजाता है, आप agree करेंगे, आई agree पे, और next करके, next करते जाएंगे, तो यह install हो जाएगा, बाद में आपको finish कर देना है, ठीक है, इसके बाद जैसे यह complete हो जाता है, तो सीधे run करने के लिए बोलेगा, तो हमारे पास जैसे already यह बना हुआ पड़ा है, तो मैं इसको close कर देता हूँ फिलाल के लिए भी, इसको मैं open करता हूँ तो यह इस तरीके से movie zoo आपका open होने लगेगा, हमारे पास already install है, सीधे हम लोग इंस्टालेशन इंस्टाल प्रोग्राम को open करते हैं, तो यह open होने में थोला सा समय लेता है कि कोई भी system हो, दो मिनिट के आए, एक मिनिट लग भग तो ले ही जाता है, क्योंकि जो unreal technology है, जिस model form का morphine advanced animation system दिखाता है, फिर यह movie zoo का अपना program आता है, क्योंकि इसका जो भी engine है, जैसे भी काम करता है, फिर यह scene को load करेगा, तो यहाँ पे loading scene हमारे scene load हो रहा है, by default जिन पे हमने भी काम किया है, तो recent पे वो दिखा देका, जैसे हमने दो project पे भी काम किया था, तो यह file को अगर आपके पास है, कोई already download की हुई है, या आपके पास आपने set बना रखा है, कोई पहले से, तो उसको आप यहाँ पर open कर सकते हैं, और open करने के बाद आप यहाँ पर load कर सकते हैं, इसके लावा कुछ एक set आपके पहले से बने हुए पढ़े हैं, जैसे city है, environment बगरा पढ़े हुए है, hero and villains के लिए पढ़ा हुआ है, historical पढ़े हुए है, home पढ़े हुए है, कुछ एक home के internal जो होते है, view वो पढ़े हुए है, जैसे इसके लावा lighting का कुछ एक setup पढ़ा हुआ है, या lady बने हुए पढ़े है, military के कुछ एक area campus, जैसे कि यह sci-fi, spooky में, बहुत सार इसमें lots of हैं, इसके लाव आप load भी कर सकते हैं, पढ़े हुए है, तो इसके लावा जब recent में जाएंगे, तो यहाँ पर आपको blank मिलता है, इसको बोलते है blank, हम इसको click करके ok करेंगे, scene को load कर लेगा, वो यह आ गया हमारा, तो basically movie जो यहाँ पर दो पार्ट में आपका divide होत कि दो पार्ट में कैसे divide है, जो एक आपको white part दिख रहा होगा, एक dark part दिख रहा होगा, तो यहाँ पर जैसे sky, मैं sky का कोई एक color ले लेता हूँ, तो color के हम texture ले लेते हैं, सीज़े सीज़े sky का, तो मेरे पास कुछ एक sky का texture पढ़े होंगे, जो मुझे sky का texture अच्छा लगत इस पर मैं वो ले लेता हूँ, जैसे, मैं ये ले लेता हूँ, इसको मैं close कर देता हूँ, इसको लाओ बहुत सारे sky का texture है, जैसे मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा sky sky का illumination बढ़ा लेते हैं, थोड़ा सा, ठीक है, फिर ground मैं इसको ground दे देता हूँ, को यहाँ प यहाँ पर कुछ एक texture साब डाल लेते हैं, जैसे कोई भी यह तो पानी का texture है, ground का texture मैंने डाल लिया, इसको cut कर तकते हैं, यहाँ पर मैं ground का भी elimination चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ, ठीक है, इसके लावा मैं shadow बगड़ा, setting बगड़ा, on कर सकता हूँ, तो फिलाल बात करेंगे, हम लोग next video से interface की, फिलाल के अभी हमने आपको सिर्फ यह दिखाया है, कि यह movie juice software इस तरीके का होता है, और आप इसके साथ किस तरीके से काम करते हैं, ठीक हैं, तो यह तो सिर्फ हो गई बात, आज installation की और setup की हमने आपक को open करके दिखा दिया है, यहां पर कुछ एक टूल्स दिये हुए हैं, जिनको कि आप देख सकते हैं, आपर बहुत सारे lots of options हैं, इसके अलावाइन options को अगर आप open करेंगे, तो उनके अंदर भी बहुत सारे options आपको दिये होते हैं, और लेडी सब बहुत छोटा अबस आप करेंगे हैं, जिनको कि आपको संथ और लेडेशे, जिनको करेंगे हैं, तो रमने लोटे में ग्या जापको कि आपको रवच्ज़ क्योड़।